जा रहे हैं हम मणि दर्शन के लिए। हम लोग यहाँ पे पाँच बजे आ गए सुबह सुबह।
Hello दोस्तों, नमस्ते, राम राम, हर हर महादेव। आज की इस वीडियो में मैं आपको श्री राम की ईश्वर भूमि रामेश्वरम में लेकर जाने वाली हूँ और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ यहाँ के प्रसिद्ध मंदिर के बारे में, वहाँ के टाइमिंग के बारे में, दर्शन से पहले अग्नि तीर्थम क्या होता है, मणि दर्शन और उसके टाइमिंग के बारे में और बाईस कुंड में स्नान के बारे में। तो पूरी वीडियो देखिएगा और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बट उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारे रामेश्वरम की और भी वीडियोस को नहीं देखा है तो फटाफट जाकर देख लीजिएगा, ताकि रामेश्वरम आने से पहले आप वहां के और भी प्रसिद्ध मंदिरों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सके, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। वैसे तो ये मंदिर कई नामों से जाना जाता है, पर रामेश्वरम और ramanathaswamy के नाम से ये यहाँ पे प्रसिद्ध है। यहाँ दर्शन के टाइमिंग है सुबह चार बजे से दोपहर के एक बजे तक, दोपहर तीन बजे से शाम के साढ़े आठ बजे तक। और वैसे तो इस मंदिर में दर्शन के कुछ अलग नियम है जिसे हर श्रद्धालु को फॉलो करना चाहिए। आइए जानते हैं उन नियम के बारे में।
तो अभी हम जा रहे हैं रामेश्वर मंदिर के सबसे प्रमुख दर्शन के लिए। मणि दर्शन वहाँ पे होता है, तो आइए आपको कराते हैं। वैसे तो वहाँ पे फ़ोन लेना अलाउड नहीं है।
तो बात कर लेते हैं मणि दर्शन क्या है। मणि दर्शन में एक स्फाटिक यानी कि क्रिस्टल के शिवलिंग के दर्शन कराए जाते हैं, जिसकी ऐसी मान्यता है कि वो क्रिस्टल भगवान विष्णु के शेषनाग का मणि है। मंदिर में सुबह चार बजे से ही शुरू हो जाता है मणि दर्शन, जो कि सिर्फ एक घंटे का होता है, पर यहाँ की एक कोशिश होती है कि सारे श्रद्धालु को मणि दर्शन कराया जा सके। तो मैं भी अपने होटल से नहा धोकर निकल चुकी हूँ मणि दर्शन के लिए। और मणि दर्शन करने के साथ साथ मेरा प्लान था आज अग्नि तीर्थम के लिए, इसलिए मैं कुछ कपड़े लेकर भी निकल चुकी हूँ। मैंने एक दिन पहले ही अपने ऑटो वाले भैया को बता दिया था कि मुझे मणि दर्शन जाना है, तो अपने होटल से साढ़े तीन बजे मैं निकल चुकी हूँ और पंद्रह मिनट में मैं पहुंच गई हूँ मंदिर।
जा रहे हैं हम मणि दर्शन के लिए, बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग।
और यहाँ पहुँच के मुझे पता चलता है कि मणि दर्शन के लिए आप मंदिर के अंदर कुछ भी नहीं लेके जा सकते हैं। मंदिर के सामने में ही बहुत सारे लॉकर मिल जाएंगे, जहाँ पे मैंने भी फिफ्टी रुपीज देकर अपना सारा सामान रखवा दिया।
रामेश्वरम मंदिर का सबसे ज़्यादा सुप्रसिद्ध दर्शन होता है यहाँ पे मणि दर्शन। अभी हम वो करने जा रहे हैं। बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट हो रही है। बहुत सारे लोग आए, बहुत भीड़ लगी है। तमिलनाडु के बहुत सारे लोग आए। तो पता नहीं फ़ोटो लेने और वीडियो बनाने मिलेगा कि नहीं मिलेगा, बट कोई बात नहीं, हम इस चीज़ का मज़ा लेके आपको इसका एक्सपीरियंस बताएंगे।
ना ही हम किसी फेस्टिवल पर आए हैं और ना ही किसी वीकेंड पर आए हैं, पर क्योंकि मणि दर्शन सिर्फ एक घंटे का होता है इसलिए यहाँ पे आपको श्रद्धालुओं की भारी भीड़ मिल सकती है। और हमारे मणि दर्शन हुए थे सुबह पाँच बजे, यानी कि हमें डेढ़ घंटा आराम से लग गया था हमारी लाइन आगे बढ़ते बढ़ते। और उसके बाद हम निकल चुके हैं अग्नि तीर्थम के लिए।
हमने अभी जस्ट मणि दर्शन कर लिए हैं, काफ़ी अच्छा लग रहा है, ऐसे टीका लग रहा है। जा रहे हैं अग्नि तीर्थम स्नान के लिए।
आइए आपको दिखाती हूँ कितनी यहाँ पे भीड़ है और कितने सारे लोग हैं। अंधेरा भी बहुत है यहाँ पे। अभी हम लोग यहाँ पे पाँच बजे आ गए सुबह सुबह, मतलब हमने नागमणि के दर्शन तो चार बजे ही आ गए थे, लाइन बहुत लंबी थी। और अभी हम फ्री हुए तो अभी हम जा रहे हैं ये तीर्थ स्नान के लिए। पाँच बज गए, अंधेरा देखो कितना है, पर भी और बहुत लोग आए हुए हैं यहाँ पे। और मणि दर्शन के लिए सुबह सुबह तीन बजे आप घर से निकल जाओगे ना तो बेटर है, बहुत लंबी लाइन लगती है। सोचो नॉर्मल डेज में बहुत लंबी लाइन लगती है। इतनी सारी भीड़ लगी, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, काफ़ी शांति और शुद्धि की शुद्धि की फीलिंग आ रही है।
बहुत से श्रद्धालुओं को मालूम नहीं होता है कि मंदिर में प्रसिद्ध बाईस कुंड स्नान और अग्नि तीर्थम का बहुत अधिक महत्व है। तो मैं आपको बता दूं, यहाँ मंदिर के नियम अनुसार पहले अग्नि तीर्थम और उसके बाद बाईस कुंड में स्नान करना आवश्यक होता है। यहाँ मंदिर में भगवान शिव के दर्शन से पहले ईस्ट के गेट के सामने के रास्ते से होते हुए आप अग्नि तीर्थम के लिए जा सकते हैं। यहाँ की मान्यता है कि श्री राम जी ने अपनी शिव आराधना करने से पहले यहाँ पे स्नान कर इस समुद्र तट को तीर्थ स्थानों का महत्व दिया था। अग्नि तीर्थम का महत्व है कि आप इस समुद्र स्थल पे नहाएं, डुबकी लगाएं और उसके बाद इन्हीं गीले कपड़ों के साथ आप मंदिर में प्रवेश कर बाईस कुंड में स्नान कर सकते हैं। बाईस कुंड स्नान के लिए नॉर्थ के गेट से प्रवेश होते हैं। बाईस कुंड में स्नान के लिए उसी गेट में पच्चीस रुपए की स्नान की पर्ची आपको कटवानी होती है और अगर आपने अपना सामान लॉकर में रखा हुआ है तो आप उसे वापस ला सकते हैं ताकि मंदिर में बने चेंजिंग रूम में आप अपने कपड़े चेंज कर सकें। हाँ, महिला और पुरुष के अलग-अलग चेंजिंग रूम है। अग्नि तीर्थम और बाईस कुंड में स्नान करने के बाद अब बारी आती है आगे बढ़ने की मंदिर में मेन दर्शन के लिए, जहां होते हैं महादेव के दर्शन। और ऐसी मान्यता है कि ये शिवलिंग सीता माता द्वारा बनाया गया था जब भगवान श्री राम ने रावण वध किया था। ब्राह्मण की हत्या से मुक्त होने के लिए वे शिव आराधना करना चाहते थे। शिव आराधना तो शिवलिंग से ही की जाती है, इसलिए हनुमान भगवान पहुंच जाते हैं कैलाश स्वयं प्रभु शिव भगवान से शिवलिंग लेने के लिए। पर यहाँ पे पूजा का मुहूर्त निकलने के कारण माता सीता स्वयं अपने हाथों से शिवलिंग बनाती हैं। वो ही इस मंदिर में ramanathaswamy के रूप में पूजा जाता है। और हाँ, हनुमान भगवान द्वारा लाया गया शिवलिंग भी इस मंदिर में स्थित है। तो जैसा कि मंदिर में सुबह और शाम दोनों समय दर्शन की सुविधा है, इसी तरह अग्नि तीर्थम और बाईस कुंड में स्नान भी आप सुबह या फिर शाम दोनों में से किसी भी समय कर सकते हैं दर्शन के पहले। दर्शन करने के बाद मंदिर के अंदर ही स्थित है मंदिर के प्रसादी, तो वहां से प्रसाद लेना ना भूलें। आप भी रामेश्वरम मंदिर जाते हैं तो मेरी आपसे विनती रहेगी कि अग्नि तीर्थम में जाकर वहां पे शिवलिंग ना बनाएं, क्योंकि मैंने देखा वहां पे बहुत लोग शिवलिंग बना के चले जाते हैं और उसके बाद बहुत लोग उसे पैरों से या फिर किसी चीज से ऐसे खून देते हैं। इस तरह की चीज ना करें और कोई करता है तो उसे मना करिए। इसी तरह की और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर अपडेट आपको मिलती रहे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं मेरी अगली वीडियोस में, अभी के लिए बाय।